Good morning future officers, I welcome to all of you to iTube classes. दोस्तों आज है संडे का दिन, पाँच सितंबर है और आज हम लोग करने वाले हैं the Indian express के न्यूज़पेपर की एनालिसिस। लेकिन आगे बढ़ने से पहले मैं सभी को कॉन्ग्रेचुलेट करना चाहूँगा, हैप्पी टीचर्स डे। आपकी लाइफ में कोई ना कोई एक या दो टीचर ऐसे होते हैं जो आपकी लाइफ को शेप करते हैं, या आपके स्कूल में हो सकते हैं, कॉलेज में हो सकते हैं, कहीं भी हो सकते हैं, कोई भी आपका टीचर हो सकता है। वैसे जहाँ तक सीखने की बात है, आप किसी से भी सीख सकते हो, आप एक रिक्शा वाले से भी सीख सकते हो, आप अपने जो है मेड से भी सीख सकते हो, आप जो है अपने न्यूज़पेपर वाले से भी सीख सकते हो, भाई से सीख सकते हो, बहन से, रिलेटिव से, कहीं से भी आप सीख सकते हो। लेकिन आज का जो डे मनाया जाता है वो स्पेशली उन टीचर्स के लिए मनाया जाता है जो फॉर्मल वे में आपके टीचर होते हैं और जो over a period of time आपकी लाइफ को शेप करते हैं with ideas, with the knowledge, with your guidance. तो आप याद करिए आप ऐसे टीचर को, और आप कमेंट सेक्शन में किसी टीचर का नाम बताइए, एक ट्रिब्यूट आप उनको दे सकते हो उनका नाम बता के, और कोई अच्छी सी स्टोरी अगर आपके साथ है उनकी तो आप वो भी बता सकते हो कि किस तरीके से उन्होंने आपकी लाइफ में पॉजिटिव चेंज किया है। चलिए हैप्पी टीचर्स के डे के साथ आज मैं शुरुआत करना चाहूँगा इस दिन की। चलिए तो आज हम लोग करने वाले हैं कुछ टॉपिक्स खास इंपॉर्टेंट नहीं हैं, लेकिन स्टिल जो भी हैं वो जो रिलेटेड टॉपिक्स रहेंगे उसमें थोड़ा सा इन्फॉर्मेशन मैं आपको एक्स्ट्रा देने की कोशिश करूंगा। तो पहली न्यूज़ तो Taliban से ही आई है, तो इस न्यूज़ को हम पहले भी बहुत ज़्यादा पढ़ चुके हैं, बहुत बोर हो चुके हैं इस न्यूज़ से, लेकिन थोड़ा सा आपको मैं बता देता हूं कि Taliban के साथ इंडिया ने हल्की फुल्की लिमिटेड वे में बातचीत करना स्टार्ट किया है। और ये किसने कहा बताया है? ये बताया है फॉरेन सेक्रेटरी हर्षवर्धन श्रृंगला जी ने। इन्होंने कहा है कि जो थोड़ी बहुत लिमिटेड बातचीत हमारी होती है Taliban के साथ, Taliban ने हम लोगों को आश्वासन दिया है, Taliban ने हम लोगों को एक प्रोमिस टाइप का किया है, और उन्होंने कहा है कि इंडिया के जो कंसर्न को हम लोग टेक केयर करेंगे, उनके कंसर्न को हम लोग प्रॉपर तरीके से एड्रेस करेंगे, ऐसा Taliban ने हमें कहा है। लेकिन अभी तक हम लोग पाकिस्तान जो Taliban के इस प्रोमिस को हम लोग पूरी तरह से बिलीव नहीं कर पा रहे हैं, तो यू एस की तरह हम लोग भी वेट एंड वॉच पॉलिसी में ही बिलीव कर रहे हैं, क्योंकि वहां पे पाकिस्तान काफ़ी ज़्यादा डोमिनेटिंग है। तो हम पाकिस्तान के एक्शन देखना चाहते हैं कि पाकिस्तान का Taliban के साथ क्या रिलेशन रहेगा फ्यूचर में, क्या अभी तक जो पाकिस्तान हेल्प करता आया था Taliban की, क्या फ्यूचर में भी Taliban उसको फेवर करेगा। तो ये सारी चीज़ें देखने के बाद ही फ्यूचर में हम यहाँ पे कुछ नया एक्शन ले सकते हैं। ऊपर से अगर आप बात करिए Taliban की, ऐसा माना जा रहा है एक सेक्शन में कि Taliban के लीडर्स आपस में ही जो है अभी थोड़ा बहुत झगड़ना शुरू कर दिया है। Taliban के अंदर देखिए बहुत सारे लीडर्स हैं, छोटे मोटे वॉरलॉर्ड होते हैं बहुत सारे, वो आपस में ही अभी पावर को लेकर स्ट्रगल करने वाले हैं, ऐसे कुछ हिंट्स मिले हैं। As Taliban factions bicker, bicker का मतलब यही होता है कि उनके बीच में आपस में थोड़ी बहुत मन मुटाव, हल्का फुल्का झगड़ा शुरू हो गया है। तो ये थोड़ा देखना रहेगा यहाँ पे।
जो एक इंटरेस्टिंग चीज वो यहाँ ये है कि ये है पाकिस्तान के I S I chief lieutenant general Faiz Hameed. ये गए हैं कहाँ, टूर पे गए हैं अफगानिस्तान में और Taliban की सरकार बनाने में उनकी हेल्प करने वाले हैं। और क्योंकि सबको पता है कि I S I जो है Taliban के टेररिस्ट को हमेशा से ही प्रोटेक्ट करता आया है, उनको गाइडेंस भी देता आया है, सर्विलियंस उनको इन्फॉर्मेशन देता आया है, हथियार वगैरह देना होता है, सेफ पैसेज करना होता है। Every help was given by the Pakistan to the Taliban and that is why Pakistan is again helping Taliban in establishing the government. चलिए, तो पुरानी न्यूज हो चुकी है, ज्यादा डिटेल में नहीं जाऊंगा। अगली जो न्यूज़ है वो आती है कहाँ से, वो आती है collegium system से। देखिए कल भी हम लोगों ने कल वाली जो एडिटोरियल डाला था वो काफ़ी लेट डाला था, लेकिन इसमें आप देखोगे कि कंप्लीट एक एडिटोरियल हम लोगों ने पढ़ा है उसमें एक्सप्लेन सेक्शन में कि कैसे जजेस की अपॉइंटमेंट की जाती है। उसमें यह पढ़ा था हम लोगों ने कि जो हाई कोर्ट के जजेस की अपॉइंटमेंट की जाती है उसकी प्रोसेस कहाँ से शुरू होती है, स्टेट से शुरू होती है, राइट, स्टेट से शुरू होती है। तो स्टेट की गवर्नमेंट क्या करती है, पहले कुछ हाई कोर्ट के जजेस को के जो नामों को रिकमेंड करती है, जो वहाँ का जो हाई कोर्ट का कॉलेजियम होता है वो उसको स्टेट गवर्नमेंट के पास भेजता है, स्टेट गवर्नमेंट से वो सेंट्रल गवर्नमेंट के पास जाता है, फिर वो उसको आई बी में भेजता है, इंटेलिजेंस ब्यूरो में, वहां से वो नाम सुप्रीम कोर्ट में जाता है, सुप्रीम कोर्ट का कॉलेजियम उसको क्लियर करता है, सुप्रीम कोर्ट का जो कॉलेजियम होता है उसको क्लियर करने के बाद दोबारा से सेंटर के पास भेजता है। अब ये सेंटर की मर्जी है कि वो उसके नाम को क्लियर करता है कि नहीं करता है। लेकिन अगर सेंटर ने उसको दोबारा रिकमेंडेशन के लिए सुप्रीम कोर्ट के पास भेज दिया तो सुप्रीम कोर्ट उसको पास करे या ना करे उसमें सेंटर का कोई रोल नहीं होता है। लेकिन ऐसी कोई भी टाइम लिमिट नहीं है कि कि सेंटर को वो नाम सुप्रीम कोर्ट को कब कब भेजने हैं। बहुत बार देखा गया है कि सेंटर छह महीना, साल भर, दो दो साल उनके नाम को भेजता ही नहीं है वापिस। तो इस तरह से आप उसको डिले कर सकता है, सेंटर सिर्फ और सिर्फ डिले कर सकता है, अपॉइंटमेंट में सेंटर का कोई भी रोल नहीं होता है। तो इसी तरह के अड़सठ नेम्स जो है वो भेजे गए थे सेंटर कॉलेजियम के द्वारा सरकार को। इन अड़सठ कैंडिडेट में से बारह कैंडिडेट को सर, को लेके जो है सरकार को कुछ ना कुछ प्रॉब्लम है। देखिए ये कभी भी बात जनता के सामने रिवील नहीं की जाती है कि इनको क्या प्रॉब्लम है, वो सिर्फ एक सील्ड होता है, क्लासिफाइड इंफॉर्मेशन होती है, इंटेलिजेंस ब्यूरो की तरफ से आती है। उस बारह नामों को लेके जो है वो प्रॉब्लम थी सेंटर को। अब सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि कोई प्रॉब्लम नहीं है, हम तो इनके ऊपर जो है कार्रवाई नहीं करेंगे और इन जजेस को अपॉइंट करेंगे। तो ये जो बारह के बारह जजेस हैं ये दोबारा से अपॉइंट हो जाएंगे। हालांकि सेंटर ने इनको लेके थोड़ा सा इशू यहाँ पे क्रिएट किया था। तो यही थोड़ा सा मुद्दा था। अगर आपको collegium system और जजेस के अपॉइंटमेंट के बारे में बहुत डिटेल में पढ़ना है तो आप जो है कल वाली एनालिसिस आप देख सकते हो, उसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। दस पंद्रह मिनट का एक पूरा टॉपिक है, आपको सब समझ में आ जाएगा। अपॉइंटमेंट कैसे होती है, collegium system क्या होता है, वीमेन का क्या रोल है, हिस्ट्री भी उसकी मैंने बताई है, कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोविजंस आपको बताए हैं, वो सारी की सारी चीजें हैं। चलिए प्रीलिम्स में क्वेश्चन आपसे प्रीलिम्स का क्वेश्चन आपसे पूछ ही लेता हूँ।
आप ये बताइए कि यूएसए के अंदर जजेस की रिटायरमेंट एज क्या होती है। इंडिया में सुप्रीम कोर्ट में रिटायरमेंट जज की होती है सिक्सटी फाइव ईयर्स, ठीक है। आप मुझे हाई कोर्ट के जजेस की भी रिटायरमेंट एज बता दो फटाफट कमेंट सेक्शन में। It is sixty two, it is sixty four और it is sixty five. ये तीन ऑप्शन मैं आपको देता हूं हाई कोर्ट के जजेस का। सुप्रीम कोर्ट के जज का मैंने आपको पहले ही बता दिया, और यूएसए के जब में जो है जजेस की रिटायरमेंट एज क्या होती है आप मुझे कमेंट सेक्शन में बता दो जल्दी से। उसके अलावा एक और बहुत जबरदस्त न्यूज आई है इंडिया में इस बार। देखिए पैरा ओलंपिक्स में इंडिया ने इस साल अभी तक सत्रह मेडल जीत चुके हैं, जिनमें से there are four golds, ठीक है। बहुत जबरदस्त performance, all time best performance है हमारा पैरा ओलंपिक्स में। और जो लेटेस्ट गोल्ड जीता है वो जीता है प्रमोद भगत जी ने। ये उड़ीसा से शायद बिलोंग करते हैं और इन्होंने बैडमिंटन में सबसे अभी जो है गोल्ड मेडल जीता है, ठीक है। इनको रखा जाता है एस एल थ्री कैटेगरी के अंदर। एस एल थ्री कैटेगरी का मतलब होता है ऐसे प्लेयर जो मतलब थोड़े कम इंपेयरमेंट होता है। एस एल फोर कैटेगरी के जो प्लेयर्स होते हैं उनके अंदर थोड़ा सा ज्यादा इंपेयरमेंट होता है, मतलब उनकी बॉडी थोड़ी ज्यादा इंपेयर्ड होती है as compare to S L three. तो इनको जो मिला है वो मिला है एस एल थ्री कैटेगरी में, ठीक है। एस एल फोर कैटेगरी में इनके ही एक फ्रेंड है जिनका नाम है सुकांत कदम, वो वर्ल्ड नंबर फाइव हैं। तो थोड़ी सी इंफॉर्मेशन आपको देना था अदरवाइज। और ये भी टोक्यो में ही हो रहा है। इससे पहले मनीष नरवाल जी ने जो है तीसरा गोल्ड जीता था, तीसरा वो पिस्टल में, वो एस एच वन कैटेगरी में आते हैं। तो ये इंपेयरमेंट की भी अलग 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 जो है एक कैटेगरी रखी गई है। ऐसा नहीं है कि जो भी प्लेयर्स जो इंपेयर्ड होते हैं उनको एक ही कैटेगरी में रख देते हो, नहीं नहीं, उनके भी परसेंटेज के अकॉर्डिंग ही उसको रखा जाता है। बाकी उसके बाद आप देखोगे तो ये सब आजकल गवर्नमेंट में जो है पूरा पॉलिटिकल न्यूज़ है, तो इसके बारे में कोई देखने की आपको ज़रूरत नहीं है। ये अगर आपको मन है थोड़ा सा आप ये वाला पढ़ सकते हो, क्योंकि हरियाणा सरकार क्या कर रही है, एक आईपीएस ऑफिसर को आईएएस कैडर के अंदर ट्रांसफर कर रही है, जो कि बिना डिपार्टमेंट ऑफ डीओपीटी के बिना जो है बिल्कुल भी अलाउड नहीं होता है। सीएम जो खट्टर हैं हरियाणा के, वो कह रहे हैं कि हम आईपीएस ऑफिसर को आईएएस कैडर में पोस्ट करेंगे, लेकिन ऐसा अलाउड नहीं है। अकॉर्डिंग टू the rules आपको पहले सेंटर की परमिशन लेनी पड़ेगी, वहां से परमिशन मिलने के बाद ही आप ऐसा कर सकते हो। तो ये पूरे का पूरा थोड़ा सा यहाँ पे मामला है, अगर आपको पढ़ना है तो आप उसको भी पढ़ सकते हो, रिकमेंडेड है, समय है तो पढ़ लो, नहीं समय है तो आप मूव कर सकते हो। अगली जो न्यूज़ हमारे पास है ये भी हम लोग पहले कवर कर चुके हैं, ये आती है कहाँ से, Dholavira से। आप सभी को पता है कि गुजरात के अंदर Dholavira जो साइट है इंडस वैली सिविलाइजेशन की साइट है, इसको वर्ल्ड हेरिटेज साइट डिक्लेयर किया गया है। किसने किया है? UNESCO ने किया है।
ठीक है, UNESCO ने वर्ल्ड हेरिटेज साइट इसको डिक्लेयर किया है। अलोंग विद Dholavira एक और साइट इंडिया में ऐसी है जिसको UNESCO ने वर्ल्ड हेरिटेज साइट डिक्लेयर किया है। आप मुझे उस साइट का नाम बता दो, हिंट आपको मैं दे देता हूं, वो है आपकी साउथ इंडिया में, और ये एक टेम्पल है। देखिए इतना ज़्यादा हिंट मैंने आपको दे दिया, बस आप उस टेम्पल का नाम मुझे बता दो। और एग्जाम के पर्सपेक्टिव से आपको सिर्फ नाम ही याद नहीं करना है, उस टेम्पल का आर्किटेक्चर भी आपको पता होना चाहिए, उस टेम्पल की हिस्ट्री भी आपको पता होनी चाहिए। अगर आपका एग्जाम के लिए प्रिपेयर करना है तो सिर्फ और सिर्फ उसका नाम याद रखने से काम नहीं चलेगा। क्वेश्चन पूछा जा सकता है नाम भी, लेकिन उसके आर्किटेक्चर के बारे में भी पूछ सकते हैं कि वहाँ पे कौन सा द्रविडियन स्टाइल है, वहाँ पे जो है किस तरह का स्टाइल वहाँ पे उन्होंने यूज़ किया है, सारा स्टाइल है, वो भी आपको देखना पड़ेगा। तो Dholavira की अगर हम लोग बात करें, Dholavira के बारे में ये न्यूज़ इस तरह से है कि Dholavira के जो गांव है, Dholavira एक गांव है, उस गांव की जो है कुछ दो ढाई हज़ार के लगभग पॉपुलेशन है, छोटा सा कस्बा है यहाँ पे गुजरात में, आप देख सकते हो। ये पूरा रन ऑफ कच्छ है, ये पूरा रन ऑफ कच्छ है। इस रन ऑफ कच्छ के अंदर ये छोटा सा आइलैंड है Dholavira, ठीक है। ये चारों तरफ पानी से घिरा हुआ है और यहाँ पे जो वाटर है ना वो सोल्टी है, है ना, सोल्टी वाटर है, तो इसलिए यहाँ पे पीने के पानी की बहुत समस्या है। आज जो Dholavira के समय में भी जो समस्याएं थी वो समस्याएं वहां पे आज भी हुई हैं, तो वो सोल्व नहीं हुई हैं। तो लोग ऐसा कह रहे हैं कि अब तो ये वर्ल्ड हेरिटेज साइट आपको इसने बना दिया है, तो शायद उनकी पीने की समस्या पानी की जो है वो दूर हो जाएगी। कहाँ पे है ये? खादीर आइलैंड है, western tip of the Khadir island, ये नाम रखना आपने याद। खादीर आइलैंड कहाँ पे पड़ता है? रण ऑफ कच्छ में पड़ता है, क्योंकि ये न्यूज़ में था इसलिए आपसे पूछा जा सकता है कि ना खादीर आइलैंड कहाँ पे है। तो छोटी छोटी चीज़ें आपको याद रखनी चाहिए, छोटी छोटी चीज़ें आपको याद रखनी चाहिए क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट न्यूज़ रही है ये। उसके अलावा यहाँ के जो लोगों का मेन जो ऑक्यूपेशन है वो एग्रीकल्चर और केटल हर्डिंग ही है यही। और Dholavira के समय में क्या था, यहाँ पे जो है एक्सपोर्ट किया जाता था Dholavira से, दूसरी कंट्रीज में एक्सपोर्ट किया जाता था बहुत सारा सामान, ठीक है। तो वो थोड़ी थोड़ी सी चीज़ें यहाँ पे Dholavira की अगर आप बात करो तो ये इसको नाइनटीन सिक्सटी एट में डिस्कवर किया गया था, ये भी आपको इन्फॉर्मेशन पता होनी चाहिए। उसके बाद नाइनटीन नाइंटी और टू थाउजेंड के फाइव के बीच में यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा एक्सकेवेशन किया गया था और फाइनली दो हज़ार इक्कीस में इसको वर्ल्ड हेरिटेज का साइट का टैग मिल गया है। अगर आप Dholavira की बात करो तो यहाँ पे एक सिटाडेल पाया जाता है। सिटाडेल का मतलब होता है कोई ऊंची जगह होती है जहां पे इस तरह का कोई शिखर टाइप का होता है, उसे कहा जाता है सिटाडेल, मतलब raised platform is called citadel. उसके बाद there is a middle town, there is a lower town. अभी ये हम लोग नहीं कह सकते कि मिडिल टाउन जो है वो रिच लोगों के लिए था, लोअर टाउन क्यों बनाया गया था, लेकिन मोस्टली जो आर्कियोलॉजिस्ट हैं उनका यही कहना है कि Dholavira के अंदर भी क्लास डिफरेंस हुआ करते थे, रिच लोग हुआ करते थे, रूलिंग क्लास होती थी और नॉर्मल क्लास होती थी। जो रूलिंग क्लास होती थी वो सिटाडेल में रहती थी, अपर टाउन में रहती थी, और जो लोअर लोग होते थे वो लोअर टाउन में रहते थे, ऐसा माना जाता है। यहाँ पे फ्रेश वाटर का रिजर्वर भी पाया जाता है।
अंडरग्राउंड सीवेज सिस्टम है, ये बहुत खतरनाक चीज है यहाँ पे, मतलब इंपॉर्टेंट चीज है। अंडरग्राउंड सीवरेज लाइन भी यहाँ पे बिछी हुई है। मतलब देखो आप चार हजार पांच हजार साल पहले वहां पे अंडरग्राउंड सीवरेज लाइन था, कितना जबरदस्त उनका अर्बन प्लानिंग सिस्टम हुआ करता, तो इसी से पता चलता है। उसके अलावा यहाँ पे जो है बीड मेकिंग किया जाता था, कॉपर स्मेल्टिंग भी यहाँ पे की जाती थी। Three thousand to five fifteen hundred B C के बीच में है। तो बीसी का मतलब है जैसे आप टू थाउजेंड के प्लस चले जाते हो तो पाँच हज़ार से लेके जो है थर्टी फाइव हंड्रेड के ईयर के अराउंड ये जाता है, ठीक है। कुछ लोग टूरिस्ट ले लोगों ने वहाँ पे आना शुरू किया है, तो वो थोड़ा थोड़ा सा आप इसको अगर पढ़ना है तो पढ़ सकते हो, अदरवाइज इतनी इन्फॉर्मेशन आपके लिए यहाँ पे काफ़ी है, ठीक है। जो अगली न्यूज़ करने वाले हैं वो आता है आपका ओपिनियन सेक्शन से। इसको आप कंप्लीटली इग्नोर कर सकते हो क्योंकि पॉलिटिकल न्यूज़ है, चिदम्बरम जी ने लिखी है, तो डेफिनेटली सरकार को ही क्रिटिसाइज कर रहे होंगे, तो इसको आप छोड़ सकते हो। उसके अलावा जो हमें पढ़ना है आप इसको पढ़ सकते हो, caste census is necessary to protect the vulnerable. तो इसे अगर आप पढ़ना है तो आप जी एस टू वाले सेक्शन से भी पढ़ सकते हो और इसको आप जी एस वन के सोसाइटी वाले पोर्शन से भी पढ़ सकते हो। आपके एग्जाम में जी एस पेपर वन और जी एस पेपर टू, जहां से मन करे आप उसको पढ़ सकते हो। देखिए वैसे तो ये न्यूज़ भी थोड़ी पॉलिटिकल है बट स्टिल काम की है। Caste census is necessary to protect the vulnerable. देखिए जब भी caste census किया जाता है, लास्ट caste census जो है वो दो हज़ार ग्यारह में हुआ था, अभी ट्वेंटी ट्वेंटी वन में जो caste census होगा वो जो फॉर्म होता है जो caste census के लिए भरा जाता है उसके अंदर आपका नाम होता है, आपके फैमिली मेंबर कितने होते हैं, एज कितनी होती है, वो सारी की सारी चीज़ें यहाँ पे की जाती हैं। उसके साथ साथ यहाँ पे कास्ट का कॉलम भी होता है। उस कास्ट के कॉलम के अंदर जो है एक एस सी का कॉलम होता है, एक एस टी का कॉलम होता है, उसके अंदर ओ बी सी वाला कॉलम नहीं होता है। इसका मतलब ये है कि हम लोग ओ बी सी पॉपुलेशन को काउंट नहीं करते हैं, हम सिर्फ एस सी और एस टी पॉपुलेशन को ही काउंट करते हैं। और जो हमारे यहाँ पे रिजर्वेशन दिया जाता है उसे उसे आप पॉजिटिव डिस्क्रिमिनेशन भी कह सकते हो। पॉजिटिव डिस्क्रिमिनेशन मतलब आप लोगों को आइडेंटिफाई कर रहे हो। देखिए एक चीज आपको मैं बता देता हूं कि आइडेंटिफाई का मतलब ये नहीं होता है कि आप डिस्क्रिमिनेशन कर रहे हो। आइडेंटिफाई करके आप जो वल्नरेबल सेक्शन है, जो बैकवर्ड सेक्शन है, आप उनकी हेल्प करते हो through reservation and through various social welfare schemes. तो it is not a negative discrimination, it is a positive discrimination which is used to make unequal people equal in specific areas, ठीक है, through reservation and through other welfare affirmative actions. हमारा प्रियम्बल भी कहता है, preamble of the our constitution assures justice and political opportunity to everyone. मतलब किसी तरह का डिस्क्रिमिनेशन हम यहां पे नहीं करते हैं। Are you getting this point? ये बात यहां पे कह रहे हैं। तो डिसीजन जो है ओबीसी को हम लोग ट्वेंटी ट्वेंटी वन के सेंसस के अंदर इंक्लूड नहीं कर रहे हैं। बहुत सारी पॉलिटिकल क्लासेस इसकी डिमांड कर रही हैं, वो बीजेपी के अंदर से भी आ रही हैं आवाज़ें, कांग्रेस के अंदर से भी आ रहे हैं कि आपको ओबीसी सेंसस करवाना चाहिए, लेकिन सरकार इसको करवा नहीं रही है। उसकी अपनी अपनी जो है उसकी प्रॉब्लम है। पहले हम इसके बारे में बात कर चुके हैं। देखिए, नाइनटीन थर्टी वन तक नाइनटीन थर्टी वन तक इंडिया में caste census किया जाता था। ओबीसी भी किया जाता था, एससी भी किया जाता था, एसटी भी किया जाता, हर कास्ट की कैलकुलेशन की जाती थी। अब नाइनटीन फोर्टी वन में तो सेकंड वर्ल्ड वॉर चल रहा था, तो डेफिनेटली उस समय तो नहीं हो पाया। तो न, उसके बाद हुआ नाइनटीन फिफ्टी वन में, तो उसमें हम लोगों ने caste census को इंक्लूड नहीं किया था, ठीक है। तो नाइनटीन फिफ्टी वन के बाद अभी तक दो हज़ार ग्यारह तक हम लोगों ने ओबीसी caste census को इंक्लूड नहीं किया है। इसका मतलब ये है कि सरकार को ये पता ही नहीं है, हम लोगों को ये पता ही नहीं है कि इंडिया में ओबीसी पॉपुलेशन की कितने लोग रहते हैं। इसका मतलब ये है, ठीक है, इसका मतलब ये है। लेकिन जो मंडल कमीशन बनाया गया था नाइनटीन एटी में, जिसकी वजह से ये रिजर्वेशन शुरू हुआ था, ठीक है, मंडल कमीशन, उसके एस्टीमेट के अकॉर्डिंग उसने इकतीस के सेंसस को ही बेस मान के ये कहा था कि इंडिया में जो ओबीसी की पॉपुलेशन है वो बावन परसेंट के अराउंड है। एग्जैक्ट फिगर नहीं है क्योंकि एस्टीमेट लगाया गया था, और उसके बेसिस पे मंडल कमीशन ने कहा था कि सत्ताईस परसेंट का आप रिजर्वेशन दीजिए ओबीसी सेक्शन को। अब ये रिजर्वेशन कब दिया गया? नाइनटीन नाइंटी में जो है ओबीसी का रिजर्वेशन दिया गया सत्ताईस परसेंट। उसके बाद दो हज़ार छह में सुप्रीम कोर्ट के बोलने के बाद Central Education Institution Reservation in Admission Act दो हज़ार छह भी पास किया गया। इस एक्ट में एजुकेशन इंस्टीट्यूशन कॉलेज वगैरह के अंदर, स्कूल्स में, कॉलेज में भी स्टूडेंट को ओबीसी, एससी एसटी को पहले दिया ही जा रहा था, अभी ओबीसी को भी रिजर्वेशन इसके अंदर मिल गया था। कितना रिजर्वेशन मिला था? सत्ताईस परसेंट। ये आपको पता होना चाहिए, मंडल कमीशन इसको कहा जाता है। इंदिरा साहनी केस भी इसको कहा जाता है। इंदिरा साहनी केस का क्या मतलब है? इंदिरा साहनी केस में सुप्रीम कोर्ट ने एक लैंडमार्क जजमेंट दिया था, जिसमें सुप्रीम कोर्ट ने कहा था कि रिजर्वेशन किसी भी केस में पचास परसेंट से ज्यादा नहीं हो सकती, because हमें क्वालिटी को भी मेंटेन करना है। ये लक्ष्मण रेखा थी जो सुप्रीम कोर्ट ने खींच दी थी। अब समस्या यहाँ पे ये है कि जब हमें ओबीसीज की पॉपुलेशन का ही नहीं पता है तो हम उनके लिए वेलफेयर स्कीम कैसे चला पाएंगे, है ना। वेलफेयर स्कीम चलाने के लिए आपको उनकी पॉपुलेशन पता होनी चाहिए। और ऐसा कई बार देखा गया है कि क्योंकि हमारे पास डेटा ही नहीं है सुप्रीम कोर्ट किसी भी ओबीसी रिजर्वेशन को नेगलेक्ट कर देता है। जैसे अभी महाराष्ट्र मराठा रिजर्वेशन देने की बात चल रही थी महाराष्ट्र के अंदर, लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने इसको ये कह के स्ट्रक डाउन कर दिया कि हमारे पास ओबीसीज का डेटा ही नहीं है। अब ये डेटा तो तब आएगा ना भाई साहब जब आप उसको कैलकुलेट करोगे, उसको आप सेंसस के अंदर डालोगे। जब आपके पास डेटा ही नहीं है तो सुप्रीम कोर्ट भी आराम से उसको स्ट्राइक डाउन कर देता है, सरकार भी उसको स्ट्राइक डाउन कर देती है, सेंट्रल गवर्नमेंट वो कहती है कि हमारे पास डेटा नहीं है। लेकिन जब डेटा कलेक्ट करने की बात आती है तो सरकार उसको कलेक्ट करती नहीं है, क्योंकि जो हायर कास्ट हैं उनको ऐसा लगता है कि अगर ओबीसी सेंसस कर, कर लिया तो ओबीसी की रिजर्वेशन बढ़ जाएगी जॉब्स वगैरह में, वेलफेयर स्कीम्स वगैरह में, और जिससे जो हायर कास्ट है, जो प्रिविलेज सेक्शन है, उनका डोमिनेंस कम हो जाएगा। ऐसा एक आर्गुमेंट दिया जाता है, ये मैं नहीं कह रहा हूं, ये एक सेक्शन का आर्गुमेंट है। Are you getting this point? National Family Health Survey दो हज़ार सोलह ने ये डेटा रिलीज किया है कि हमारी कंट्री में जो एजुकेशन है वो कास्ट के बेस पे काफी ज्यादा गैप है। मतलब जो हायर कास्ट के जो लोग हैं, जो बच्चे हैं, उनमें एजुकेशन लेवल काफी ज्यादा है और जो लोअर कास्ट के हैं या जो ओबीसीज हैं उनमें काफी कम है। इसीलिए इसीलिए इंडिया को caste census करना चाहिए ताकि हमें पता चले कि हमारी ओबीसी पॉपुलेशन एक्चुअली कितनी है, क्योंकि अब जब आपको पॉपुलेशन पता लगेगी तभी तो आप वेलफेयर मेजर्स लोगे, उसके बिना तो नहीं ले सकते, right. So that was all about this editorial opinion page में। उसके अलावा Jallianwala Bagh को आपको सबको पता है कि इसको लेके भी काफ़ी कंट्रोवर्सी चल रही है कि Jallianwala Bagh को जो है नाइनटीन तेरह अप्रैल नाइनटीन नाइनटीन को वहां पे मैसेकर हुआ था। आप मुझे ये बताइए कि ये मैसेकर क्यों हुआ था? हिंट आपको मैं दे देता हूं, क्योंकि जो रोलेट एक्ट पास किया गया था, रोलेट एक्ट के पास करने के जब हो गया तो पंजाब के दो बहुत ही मशहूर लीडर, उनको अरेस्ट कर लिया गया था। उन लीडर का नाम आप मुझे बता दो क्योंकि एग्जाम में ये आपसे पूछा जाता है। उन लीडर को उनके अरेस्ट करने के अपोजिशन में लोग वहां पे इकट्ठा हुए थे जिनके ऊपर जनरल डायर ने गोलियां चलवाई थी। आप मुझे इन लीडर्स का नाम बता दो। बाद में नाइनटीन ट्वेंटी टू में रोलेट एक्ट को खत्म कर दिया गया था। ठीक है, ये बस आप उन मुझे उस लीडर का नाम बता दीजिए। आपका एग्जाम के लिए सिर्फ यही क्वेश्चन है। उसके अलावा Jallianwala Bagh की हिस्ट्री यहाँ पे थोड़ी बताई हुई है। कोई पहले नाइनटीन नाइनटीन से पहले कोई बहुत खास इंपॉर्टेंट जगह नहीं थी ये। यहाँ पे धोबी वो भी बैठे रहते थे और आराम से कपड़े धोते थे, लोग खाना खाते थे, कोई पार्क वार्क कुछ नहीं था ये, नो बाग एट ऑल। नाइनटीन नाइंटी के ने के इस मैसेकर के बाद इसकी इंपॉर्टेंस बढ़ गई। बाद में सरकार ने एक नेशनल दो है Jallianwala Bagh national memorial act nineteen fifty one pass किया और इंडिया में ये सबसे पहला मेमोरियल है जो किसी एक्ट के थ्रू बना था नाइनटीन फिफ्टी वन में। उसके बाद नाइनटीन सिक्सटी वन में यहाँ पे जो जो अमर ज्योति है उसको जलाया गया, इसको नाइनटीन फिफ्टी सेवन में इसका रेनोवेशन किया गया। तो थोड़ा अगर आपको हिस्ट्री पढ़नी है आप पढ़ सकते हो, लेकिन Jallianwala Bagh issue as an issue आपको एग्जाम के पर्सपेक्टिव से पढ़ना चाहिए। अगर मैं वर्ल्ड की बात करूं तो आज कोई खास इंपॉर्टेंट न्यूज़ नहीं है, वही Taliban के बारे में बातें की जा रही हैं, है ना। वो अमेरिका में कोविड की सिचुएशन खराब हो गई है, छोड़ सकते हो, कोई बात नहीं है, क्योंकि इंडिया यहाँ पे स्टेक होल्डर नहीं है। आप सिर्फ उन्हीं इंटरनेशनल न्यूज़ को पढ़ोगे जहाँ पे इंडिया एक स्टेक होल्डर होता है और जहाँ पे मेंशन किया गया है कि इंडिया का यहाँ पे क्या एंगल है। और आज की न्यूज़ में जो है कहीं पे भी इंडिया का कोई एंगल नहीं है, इसलिए कंप्लीटली आप इसको छोड़ सकते हो ना, समय बचाइए। उस आपका जो टाइम बचेगा उसमें you can read your N C E R T और your basic notes, ठीक है। हर बार न्यूज़पेपर के पीछे नहीं पढ़ना है, कभी कभी न्यूज़पेपर में इंपॉर्टेंट न्यूज़ नहीं भी होती है इंटरनेशनली, राइट। चलिए let's talk about the economy section. Economy section में जो एक न्यूज़ है बस वो आप क्या पढ़ सकते हो, ये वाला पढ़ सकते हो, BRICS meet, Goyal stresses on the new tech adoption, equitable food security solution। देखिए एक हेडिंग से ही आपको बहुत कुछ पता चल जाता है। ब्रिक्स की फुल फॉर्म क्या होती है? ब्रिक्स होता है it's a it's a group of five countries, Brazil, B for Brazil, R for Russia, I for India, C for China and S for South Africa. South Africa को इसमें बाद में ऐड किया गया था चाइना के कहने के बाद, पहले ये ब्रिक्स ब्रिक हुआ करता था। ब्रिक की शुरुआत हुई थी एक्चुअली दो हज़ार छह में इनडायरेक्टली, जब जी एट की मीटिंग हुआ करती थी, तो जी एट की मीटिंग के साथ साथ जो है हम लोगों ने भी मीटिंग किया, लेकिन एक्चुअल में ये फोर्स में आया कब, दो हज़ार नौ में। दो हज़ार दस में ब्रिक्स की जो है पहली मीटिंग की गई थी। ब्रिक्स जो पांच कंट्री का ग्रुप है, ये दुनिया की इकतालीस परसेंट पॉपुलेशन इसके अंदर है। दुनिया की टोटल चौबीस परसेंट जी डी पी जो है वो ब्रिक्स के थ्रू चलती है। अब आपको एक चीज और बता दूं, ब्रिक्स कोई ऐसा ऑर्गेनाइजेशन नहीं है, ब्रिक्स एक मीटिंग ग्रुप है, इसका कोई हेडक्वार्टर नहीं है, इसका कोई ऑफिस नहीं है, ये सिर्फ एक मीटिंग ग्रुप होता है। हाँ, ब्रिक्स एक बैंक, ब्रिक्स ने बाद में क्या किया, एक बैंक बनाया, BRICS Bank जिसको कहा जाता है, BRICS Bank इसको जनरल फॉर्म में कहा जाता है, अदरवाइज इसका नाम जो है वो है न्यू डेवलपमेंट बैंक। दो हज़ार पंद्रह में ये फोर्स में आया था, दो हज़ार चौदह में जो है इसकी ट्रीटी साइन हुई थी और दो हज़ार पंद्रह में ये फोर्स में आया था, आपको याद रखना है। अभी तक न्यू डेवलपमेंट बैंक और BRICS Bank जो है हंड्रेड बिलियन डॉलर जो है इसका इसमें पैसा दिया जाता है। अभी तक ये पांच कंट्री ही इसके मेंबर थे, लेकिन अभी रिसेंटली लास्ट वीक या इस वीक जो है तीन नई कंट्रीज को इसमें ऐड किया गया है, यू ए ई, बांग्लादेश और उरुग्वे। मतलब पहली बार BRICS Bank का एक्सपेंशन किया गया है। एग्जाम के लिए very very important, they will ask this in your exam, लिखवा लो मुझसे, इंपॉर्टेंट न्यूज है।
ठीक है, तो BRICS Bank का जो इस बार का जो प्रेसिडेंट है मीटिंग का, वो कौन है? वो है इंडिया। और ये मीटिंग वर्चुअली हो रही है, एक्चुअल में मीटिंग नहीं हो रही है, वर्चुअली लाइक कॉन्फ्रेंस वगैरह पे, जूम कॉल वगैरह पे ये मीटिंग की जा रही है। इसमें कई सारे मुद्दे उठाए गए, जिसमें से जो एक मुद्दा है वो क्या है, वैक्सीन वेवर की हम लोग बात कर रहे हैं। वैक्सीन वेवर, वैक्सीन वेवर का मतलब ये है कि जो ट्रिप्स होता है ना, मतलब trade related intellectual property rights, ये डब्ल्यू टी ओ की टेरिटरी होती है। इसमें क्या होता है, जो फार्मास्यूटिकल कंपनीज होती हैं जो किसी भी दवाई को डिस्कवर करती हैं, उनको स्पेशल राइट दिया जाता है, प्रोटेक्शन दिया जाता है कि उनके अलावा कोई और दवाई नहीं बना पाएगा। अब इंडिया में और साउथ अफ्रीका में जो कंपनीज हैं फार्मास्यूटिकल, वो भी कोविड नाइनटीन की वैक्सीन बनाना चाहती हैं, लेकिन ट्रिप्स में एग्रीमेंट के तहत वो बना बना नहीं सकती और इसी वजह से लोगों को लार्ज स्केल पे वैक्सीनेशन प्रोवाइड हम लोग नहीं करवा पा रहे हैं। तो इंडिया और साउथ अफ्रीका ने डब्ल्यू टी ओ के अंदर ये ये अपनी अपील की थी कि उनको ट्रिप्स वेवर दिया जाए। मतलब जो कंपनी है जैसे जॉनसन एंड जॉनसन हो गई, एस्ट्राजेनेका हो गई, ये कंपनी उनको परमिशन दें कि आप भी दवाई बना सकते हो। ट्रिप्स वेवर की बात किया गया था, लेकिन अभी तक जो है किसी भी तरह का वेवर नहीं दिया गया है डेवलप्ड कंट्रीज के द्वारा, क्योंकि ये कंपनीज कभी भी नहीं चाहती हैं, जो बड़ी बड़ी कंपनियां होती हैं, कि वो अपने राइट्स किसी दूसरी कंपनी को दें। हाँ, क्योंकि डिस्कवर उन्होंने किया है इसलिए प्रॉफिट भी वही कमाना चाहती हैं। ये थोड़ी सी यहाँ पे मामला है। तो यह मुद्दा ब्रिक्स में हम लोगों ने दोबारा से उठाया है इंडिया ने। उसके अलावा जो एक और मुद्दा उठाया है वो ये है public stock holding programme for the food security purpose. देखिए, अमेरिका और यूरोपियन कंट्रीज इंडिया को काफी क्रिटिसाइज करती हैं और डेवलपिंग कंट्रीज को कि आप लोग अपने यहाँ पे फार्मर्स को ज्यादा सब्सिडी देते हो, आप यहाँ पे जो है स्टॉक होल्डिंग करते हो। जैसे हमारे यहाँ पे नेशनल फूड सिक्योरिटी एक्ट है, जिसके तहत जो पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम जो हमारा होता है, हम लोग गरीब आदमी को दो तीन दो तीन रुपए में चावल, दो रुपए में गेहूं देते हैं, है ना, हमारा पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम के अंदर में। इसको क्रिटिसाइज किया जाता है डब्ल्यू टी ओ में। डब्ल्यू टी ओ के अंदर जो अमेरिका या जो यूरोपियन कंट्रीज हैं वो कहती हैं कि ये जो स्टोर किया जाता है सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा फूड इतने बड़े लेवल पे, ये इंटरनेशनल ट्रेड को नेगेटिवली इंपैक्ट करता है। और ये डब्ल्यू टी ओ के अंदर एक मुद्दा है। इंडिया क्या करता है, ब्रिक्स कंट्री, क्योंकि इन सभी का इंटरेस्ट लगभग एक जैसा ही है, ये कहता है कि हम लोग गरीब कंट्री हैं, हमारी कंट्री में बहुत ज़्यादा पुअर लोग रहते हैं, क्योंकि वो फूड महंगे दामों पे अफोर्ड नहीं कर सकते, इसलिए उनको सब्सिडी देना ज़रूरी है। लेकिन डब्ल्यू टी ओ के अंदर एक प्रोविजन होता है कि आप एक लिमिट से ज़्यादा सब्सिडी नहीं दे सकते। वो थोड़ा सा इशू भी यहाँ पे उठाया गया है। तो दो मुद्दे यहाँ पे उठाए गए हैं फिलहाल। पहला मुद्दा है वैक्सीन वेवर वाला और दूसरा मुद्दा है ये सब्सिडी वाला। ठीक है, थोड़ा सा आपको ये पता होना चाहिए कि जो ट्रिप्स है, डब्ल्यूटीओ के अंदर एक एक्स्ट्रा चीज़ आपको बता देता हूं कि उसके अंदर तीन बॉक्स होते हैं, एक होता है ग्रीन बॉक्स, एक होता है ब्लू बॉक्स और एक होता है एम्बर बॉक्स। ब्लू बॉक्स के अंदर कुछ ऐसी चीजें होती हैं जिसमें आप सब्सिडी दे सकते हो, ब्लू बॉक्स के अंदर आप नहीं दे सकते हैं, और एम्बर बॉक्स के अंदर जो बचा हुआ मसाला आता है वो एम्बर बॉक्स के अंदर आता है, ठीक है। इनके अंदर आप सब्सिडी दे सकते हो लेकिन with some terms and conditions, ठीक है। तो ये थोड़ी सी चीजें जो है डब्ल्यूटीओ के बारे में। अगर आपको डब्ल्यूटीओ के जो डिटेल्ड नोट्स चाहिए तो आप कमेंट सेक्शन में बता सकते हो कि आपको अगर नोट्स चाहिए तो। उसके अलावा आप हमें इंस्टाग्राम पे कमेंट करके बता सकते हो, मैसेज कर सकते हो पर्सनल, और या फिर Telegram पे आप पर्सनली मैसेज कर सकते हो। अगर आपको इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन के नोट्स चाहिए तो BRICS Bank या फिर A I I B, New Development Bank, W T O, I M F, World Bank, इसके नोट्स मैं आपको वहां पे प्रोवाइड करवा सकता हूं, लेकिन आपको मुझे मैसेज करना पड़ेगा, ठीक है। चलिए, तो ये थी आज का इकोनॉमी सेक्शन। उसके अलावा अगर आप हमारे प्लेटफॉर्म पे नए हैं तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। हम रोज आपके लिए एनालिसिस लेके आते हैं। अगर आप इंस्टाग्राम चलाते हो तो वहां पे भी आप हमारे इस चैनल को ज्वाइन कर सकते हो, I T classes underscore U P S C. अगर आप Telegram चलाते हो तो इस पे भी कर सकते हो। देखिए आज सुबह सुबह मैंने वहां पे द हिंदू और इंडियन एक्सप्रेस वहां पे अपलोड कर दिया है, तो अपने न्यूज़पेपर की कॉपी आप वहां से रिसीव कर लीजिए, उसको पढ़िए आराम से, कोई प्रॉब्लम नहीं है। अगर आप व्हाट्सएप चलाते हो तो व्हाट्सएप पे भी हमारे ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हो, इसका लिंक भी आपको सबका डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। और अगर आप हमारे एफर्ट को सपोर्ट करना चाहते हैं फाइनेंशियली तो आप हमें डोनेट भी कर सकते हो। हमारा यू पी I D है, पेटीएम और गूगल पे आप यहाँ पे देख सकते हो। तो जितना भी आपसे बने आप जो है उसको डोनेट करिए ताकि हमारी टीम को सपोर्ट मिलता रहे और आपके लिए बढ़िया कंटेंट हम लोग लेके आते रहें। तो दोस्तों आज की एनालिसिस में इतना ही, यहीं पे हम लोग खत्म करते हैं। कोई खास इंपॉर्टेंट टॉपिक नहीं थे, लेकिन जितने भी थे हमने कोशिश की है उसको ठीक ठाक तरीके से हम लोग कर सकते हैं explain. So that is all for the day. Thank you very much, all the best and Jai Hind.